नमस्कार दोस्तों तो कैसे हैं आप सब आप सभी का आपके अपने यूट्यू चैनल यूनिक साइन्स कलासेज में स्वागत है जैसा कि आप लोगों को पिछले वीडियो में सेट 6 तक साल्व हो गया था आज आप लोगों के लिए लाएं सुद कच्छावारा का ज्यू विग दो नर इगमक प्राकड में पाए जाते हैं क्योंकि प्राकड जो होता जो उसमें अर्सुत्री भाजन होता है तो अर्सुत्री भाजन के दोरान क्या होते हैं दो नर इगमक का क्या होता है निर्मार होता है अगला देखेंगे एक प्राक कोस में प्राक धानियों की संख्या कितनी होती है तो आप लोग जानते हैं एक प्राकोस में प्राकधानियों की संख्या कितनी होती है चार होती है अगला कोईशन है जो के 200 दाने बनाने के लिए कितने अर्सूत्री भाजन की आउसकता होने चाहिए तो जो के 200 दाने बनाने के लिए 250 अर्सूत्री भाजन की आउ सकता पड़ती है अगला कोईशन है एक कघहा जमजात उपापचेट रुट है जमजात उपापचेट रुट जो रोग है वो फिनाइल क्यूटो नीरिया है इसका अपसान यह सही है अगला कोईशन है प्रस्टन नंबर संख्या दोका का टाइप हाइट वुखार उत्पन करने है तो आप जानते हैं कि जीवार कोषका में केंदर का बिया आरम्भी केंदर है अगला कोईशन है सब्सक्राइब करें और qeo इसतरीके से एक प्रप्रागर से लाब का संचे में उल्ले कीजे इन्ही पर प्रप्रागर से लाब क्या होते हैं तो नमबर एक लाब है इसमें उत्पन बीज बड़ी भारी स्वास्त अथवा अच्छे नसल वाले होते हैं नमबर दूसरा है पर परागर द्वारा रोग और रोधक जातियां तयार की जाती है और नमबर तिसरा इससे पौधों की नई परजातियां उत्पन होती है जिन में वांचित नए गुड का समाबेस होता है अगला कोईचन है दो का अंगा जो विवित्ता तब तस्थल क्या है वो भावगोलिक छेतर जहां जिव विवित्ता संकट में होती है जो विवित्ता तब तस्थल कहलाती है तो आए अगले कोईचन का सलूशन देखते हैं प्रसन संख्या नमबर तीन का क प्राकोस में प्राकोस के प्राकड टेपिटम से भोजन प्राप्त करते हैं इम्योसिंटेसिस पर टिप्ड़ी लिखे यह उत्वर्धन एक ऐसी तक्नीक है लगभग दोसों में उल्ब दरो मादा के गर्व से निकाला जाता है इस दरोग का आपके अंदरल किया जाता है, कोशकावों को लिंक परिछड के लिए जाता है, उमसुद्ध डियनने का बिसलेशन किया जाता है, अगला कुश्च्चन है, पुरसनुत्तर नंबर 3 का गा, असली फल तथा नकली फल में अंतर लिक कीजिए, असली फल, नकली फल, अबासी फलों में बिना निसेचन की इसमें बीज नहीं होता है असंग जननता एंपो मिक्सिस को परवासित कीजिए असंग जनन कभी कभी पोधों में बिना इग्मक सनलेन वा अर्सूत्री भाजन के ही ने पोधों का निर्मार हो जाता है असंग जनन कहलाता है जैसे निबू नाक्फनी आदि अगला कोशन है बहु भुरूरता की परिभासा लिखे बहु भुरूरता बीज में एक से अधिक भुरूरों के उत्पन होने को बहु भुरूरता कहते हैं यहां पर अगला कोशन है मनुस के सुक्र का नामांकि चित्र बनाईे अगला कोशन के अनुप्रस्ध कारण का नामांकि चित्र बनाईे बना लीजीएगा तो आए ये क्या है एक इवाप्राग पोस की क्या है सन्नचना है इस तरीके से आप सन्नचना बना लीजिएगा अगला कुश्चन है परिवार नियोजन पर संचित टिपड़ी लिखे परिवार नियोजन का सीधा अर्थ होता है परिवार को सीमित रखना तो आए देखते हैं म मानो एक सामाजिक प्राणिये मानो जात में परिवार ही जनसंख्या का इकाई है। देखते हैं परिवार नियोजन की क्या आवसक्ता होती है। देनने फिंगर प्रिंटिंग की खोज एलेक्ज जेफरी वा उनके सहयोगों यां 1985 में की थी। देनने फिंगर प्रिंटिंग को देनने प्रोफाइलिंग अथवा देनने टाइपिंग भी कहते हैं। क्योंकि देनने की जो फिंगर प्रिंटिंग होती है इसलिए करवाई जाती है क्योंकि जिससे हत्ता बलट का अपने बलट गुरूप का पता चल सके। यह एक बहुत ही अच्छी विद्ध है। अगला देखेंगे रिस्ट्रेक्शन एंजाइम से आप क्या समझते हैं। असपश्ट कीजिए। परतबंधन एंजाइम को आडवी कैची कहा जाता है। वो एंजाइम को डिने को काटता है और परतबंधन एंडोनुकलेज कहलाता है। नंबर एक है इसका एक्जोनुकलेज। यह DNA के 5-2,3-0 पर नुकलोटाइड को काटता है। जैसे माली जीए यह DNA है। DNA का एकथिरा 5-1,3-1 होता है और एकथिरा 3-1,3-5-0 होता है। इसके नुकलोटाइड जो हाइड्रोजन बन द्वारा जुड़े होते हैं। यह 5-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to-3-to- को बिसेश निकलोटाइड अनकर्मों पर इस प्रकार के टुकडों में तोड़ते हैं कि उनके दोनों रंजिकों के बिमक सिरों पर कुछ आईउमित छार होते हैं इन सोतंतर आईउमित सिरों को चिपचिपे सिरे कहते हैं इन सिरों पर निकलोटाइड के पॉलिंड्रोम्स होत आलग नहीं दोनों तरप से क्या होता उल्टा सिर्णा क्या होता एक समान होता है इसमें पोलिन ब्रॉमिक सिक्वेंस कहते हैं जैसे इसमें दिखाया अलग यह हो जाएगा और इस तरीके से अलग यह हो जाएगा और यह जो सीरा होगा यह चिपचिपे सीरे कहलाएंगे आईए अगला question देखते हैं जो भी वित्ता के मुक घटकों के नाम लिखिये तथा इनके संदच्छर के उपाई लिखिये जो भी वित्ता के मुख घटक तीन परकार के होते आनवांसिक भी वित्ता जातिय भी वित्ता पारसित के भी वित्ता उपाय देखेंगे उपाय में देखेंगे संदच्छर के तो स्वास्थाने संदच्छर होने जाती हों कि प्राकृतिक आवास में किया जाता है स्वास्था पर संदच्छित करना वाय स्थाने संदच्छन कहलाता है जैसे चिडिया घार वेजबैंग जलसाला आधि अगला कुश्चिन है निम पर संचित्टी पड़ी लिके मनुस के आनवांसिक विकार तो मनुस के आनवांसिक विकार आप जानते हैं जैसे डाउन सिंड्रोम या मंग मंगोलिज्म इस रोग का वर्णन सरपर्थम 1866 में लेक डॉन डाउन ने किया था इसको मंगोलिज्म जड़ बुद्धता भी कहते हैं कारण यह रोग 21 गुरसूत्र के एकाद सूत्रता के कारण इन्हीं 21 गुरसूत्र के एकाद गुरसूत्रा के कारण 2 येंट पलस 1 इन्ह गर्दन छोटी मानसिक रूप से अलप विक्सित होता है अगला कुश्चन है सेंट्रल डोगोमा इसी का दूसरा है दूसरे पट्टी यह एक डाउन सिन्म पटी पड़ी था एक सेंट्रल डोगोमा पर है इसे किरिक ने सन 1858 इस भी में परस्तुत किया था उन्होंने बताया अस्थांत्रित हो जाती है इसे ही आड़मिक विज्ञान का सेल्टल डोगोमा कहते हैं जैसे DNA से DNA बनने को रिप्लीकेशन DNA से mRNA बनने को ट्रांस्क्रिप्शन और mRNA से प्रोटीन बनने को ट्रांस्लेशन कहते हैं अगला कुश्चन है जे उर्बरक किसे कहते हैं खाद उत्प खाद उत्पादर में इसकी भूम का भूम उर्वरता बढ़ाने में जीवार भूम से पौधे को निरंतर नाइट्रोजन एक्त पदार्त उतलब्ध कराने में सहीयोग देने वाले जीवार को दो बरगों में रखा गया है नमबर एक है अमोनी कारक जीवार देखेंगे ये जीवार भूम में उपस्थित प्रूटीन एक्त पदार्तों को अमोनिया में परिवर्तित कर देते हैं बैसलस मायकोडिस अमोनी कारक जीवार है आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहीगा आपको पूरा संपूर जानकारी मिलेगी पूरा नोट से मिल जाएंगे इस सेट का अगला क्वेश्चन है नाइट्रोजन इस्तिरी करण कुछ जीवार बायो से उपस्ति नाइट्रोजन को इस नाइट्रोजन इगकों में बदल देते हैं जैसे आप जानते हैं कुछ जीवार ऐसे होते हैं जैसे रायजोबियम होता है नाइट्रोवेक्टर होता है एजोट्रोवेक्टर होता है या इसे जिवाड होते हैं जो बाविमंडर से नाइट्रोजन का इस्तिरी करण करके योगकों में बदलते हैं किनी दो पर संशिट टिपड़ी लिखे है Red Data Book Red Data Book IUCN दौरा जारी एक विसेश किताब है जिसमें बिलुप्त संकरगरस्ट जिव जातियों का सुचनी बद बिबरड दिया जाता है Red Data Book कहलाता है उप्योगिता ये पुस्तक लुप्त हो रही है जो परजातियों की जानकारी देती है इससे हमें संकरगरस्ट जातियों के लिए आसरा अस्थल की इस्थित की जानकारी मिलती है ये हमें बर्तमान में उप्लब्ध जिवों की संख्या उप्लब्ध कराती है अगला परजीप्ता एक Red Data Book हो गया और दूसरा परजीप्ता है ये विसम पुसी जिव है जो अपने परपुसी के सरीर से आहार प्रात करते हैं परजीप्ता कहलाते हैं इसमें पौधे जिवार को रहने का अस्थान देता है तथा बदले में जिवार पौधों को नाइट्रोजन योगिक देते हैं आए अगले कुशन का सुलसन देखते हैं प्रसनत्तर संख्या साथ गुर बीजार जनन क्या है आवरित विजीप्स में उनस से लेकर बीजान बनने की परकिरिया विकास का वड़न कीजिए गुर बीजार जनन गुर बीजार मात्र कोशका से अर्शुत्री विभाजन के उपरांद गुर बीजार बनने की किरिया को गुर बीजार जनन कहते हैं इस परकिरिया में बीजान काय की अधोस्तरी कोशका आकार में बड़ी होकर अन कोशकाओं से भिन्ण हो जाती है जिसे प्राथमिक परशू कोशका कहते हैं ये कोशका विभाजन के क्रिय प्रारंबिक वित्तिय कोशका का निर्माल करता है अब गुरु विजार मात्र कोस्का द्वारा चार आगुरित गुरु विजार कोस्का बनती हैं इनमें से सबसे नेचे की कोस्का आकार में बड़े होकर सक्क्रिय गुरु विजार कोस्का बनाती है सेज तीनों कोस्का इंश्ट हो जाती हैं सक्क्रिय गुर्विजार कोस्का भुरोड कोस्का का निर्मार करती है इस परकार आद देख रहे हैं कुछ गुरु विजार जने कोशका का फीगर है आप लोग स्क्रीन साथ ले लीजिए जिससे आप लोगों को बनाने में कोई दिक्कत ना हो अगले कोईशन का सलूशन है प्रशनोत्तर संख्या साथ का अथवा है अथव में महिला के प्रजन तंतर का नामांग के चित बनाई है यहाँ पर हम चित लगा दे रहे हैं और आप लोग इसके निसार ले लीजिए लगा रहे हैं अगला कोईशिन है प्रोसनोत्तर संख्या आठ किनी दो पर संचित टिपड़ी लिखे नमबर एक अदू इनिसेचन इसमें देखेंगे पुस्पिय पोदों में एक ही भुरूर कोईश में दो बार निसेचन होता है प्रागनलका से मुक्त होए दोनों नरिगमक में से एक अनकोषका से संलेट होता है और दुतियक केंद्रेक के साथ संलेट करता है वास्तों में दुतियक केंद्रेक भुरूर कोईश में परिवधन है इसका पता सबसे पर नौसीन में लगाया था जैसे यहां पर सत्य ने सेचन यहां प्रात्मिक नर्ट इगुमगभाई और यहां पर क्या अंड कोशिका है दोनों क्या हो? निसेचन के तो टूमिदलजी का निर्मार हुआ लेकिन तिल समीकन में क्या होता 7 निसेचन है? अगला है टिपड़ी, दूसरा है टिपड़ी बहित मल उपचार, अपसिष पदार्थों में मल मोत्र का अतरिक कूड़ा करका टुवा नगरों से आने वाले जल भी सम्मिलित होता है, इसने उपस्तित थोस पदार्थों को सडाने में सुच्मजीयों की एहम भूम का निवहता है अगला पराथमिक उपचार, ये उपचार बिना जीवाड़ों के होता है, इसमें वांचित मल से बड़े छोटे कर निसेंदन दौथा आउसाधन द्वारा अलग किया जाता है, अगला दूतियक उपचार, पराथमिक उपचार को बाय टंकों से गुजारा जाता है, जहा वाहितमल से दोसित जल में उपस्तित कार्वनिक पदार्थों को विगड़ित कर उनसे उर्जा प्राप्त करते हैं, इससे गुलित कार्वनिक पदार्थों की मातरा धेरे-धेरे घटने लगती हैं, और इसमें उपस्तित सुचमजियों कि आउसेक्ता बीओडी भी कम होती यहां पर क्या प्रातिय की उपचार बायो टेंग कई बार आ चुका है आप लोगों को हर वीडियो में मिलेगा तो आप लोग इसका इंसरिंस आप ले लिजिए और फीगर बना लीजिए आप लोग वीडियो के अंतर तक बने रहिए गार नौट्स बनाते रहीएगा ताकि आ अगरा कोईशन है निमोनिया की रोग थाम निम्न है रोगी को ठंड से बचना चाहिए खाने के तरल और सुपाच भोजन देना चाहिए रोगी को पूर विश्राम करना चाहिए अथवा इसमें देखेंगे निम्न फलो में अंतर कीजिए फाली तथा लोमेंटम आश्ट फल त लोमेंटम ये एक सिकजो कार्पिक फल है अगला इस परकार के फलो में फल्भित प्रिष्ट और अधर सनचनाओं के साथ है ये फल संकुचन के समय कई अलगल तुकडों में तूट जाता है अगला है मेरी कार्प नहीं बनता है इसे तुकडे अस्पटन होते हैं और मेरी का अगला पॉइंट है फल्भित के अस्पतन द्वारा बीजों का परकिरण होता है अगला है इसमें फल्भित कभी नहीं फटती बीज फल्भित के अब घटन द्वारा मुक्त होते हैं अगला अश्ठीर फल तथा भिदर फल अश्ठीर फल मांसल फल होता है जिसमें आमतोर प वह है जो मंसल फल में बदल जाती है भिदुर फल यह फल परिपक होने पर बहुत से एक बीज फलासंकों में विभक्त हो जाते हैं फलासंक का निर्मार दो बीजों के बीज की फल भित के अंदर की ओर धन जाने से होता है कि यह फलासंक फिर फटते नहीं है अश्ट फल का एकजामपल है चेरी आम जेतुन और भिदूर फल का एकजामपल है गाजर धनिया अगला क्वेशन है क्वेशन नमबर नो संशिटी पड़ी कैं मनुसमी निसेचन मनस में आंतरी निसेचन होता नर इगमक सुक्राण मादा की देह में मैथुन पर किरिया द्वारा पहुंचता है इस किरियाहित मैथुन अंग होते हैं सुक्राण अतेन सक्रिय तथा सचल होते हैं मादा की योन में लाखों सुक्राण परवेश करते हैं तथा वह सर्विक्स गर्भासे की ओर भरमण करते हैं अंता ये फिलोपे नलका में केवल एक ही सुक्राण द्वारा अंडाड का समागम होता है इसके पचद मासिक धर्म बंद हो जाता है यह एक अंडाड की क्या सहर पच्चा एक आप इसी रच्चा पड़ा लिए यह है जरम से ही मुझूद होती है तता आनवांसिक होती है अता इसे हम आनवांसिक पच्चा या प्रकृतिक पच्चा कहते है यह पच्च्च हमारे सरी में परवेश करने वाले बयकार को रोकता है वह उन्हें नश्ट करता है यह बायकारकों के सामने विमिन परकार के अवरोध खड़ा कर देता है सारीरिक अवरोध सारीरिक अवरोध में सबसे परमुक तोचा है जो किसी भी बायकारक सरीर में परवेश करने से रोकती है काई का रोध इसके अंदर लार आंक के आंसु वह आमासे में HCL आता है कुछ के रोध हमारे सरीर के रख्ट में PNL polymarfo nuclear leukocyte परदा औरोध जब तोचा में संक्रमन या उतक छह होता है तो वहां लालपन सूजन जैसी अस्थानिय परकिरिया होती परदा परकिरिया कहलाती है साइटो काइन अरोध विशार संक्रमन कोषकाओं विशिष परकार की प्रोटीन जिने इंटर्फेरान कहते हैं सरावित करती है जो आसपास की आसंक्रमन कोषकाओं को इन विशारों से बचाती है अगला इसी में निस्क्रिये पतरच्छा, जब सरीर की रच्छा के लिए बनाएगे एंटीबाडी सीधे सरीर में दिया जाते हैं तो यह निस्क्रिये पतरच्छा कहलाती है जैसे एक्जाम्पल है दुध सरावण की शुरुवाती समय में दुध में उपस्तित पीने वाले पदा जिसे कोलेस्टरम पेउस जिसे बोला जाता है पेउस कहते हैं ये में एंटी बाडी आई जी ये उपस्तित होता है अगला構चन प्रोशोत्तन नमबर संख्या का नो का अथवा अथवा है आनवांसी कुट पर निवन देखी तो आनवांसी कुट में जो लिगने वही कम है प्रोटीन संसलेशन में 20 अमिनोमल भाग लेते हैं इनके लिए कम से कम 20 कोडान होने चाहिए इसका आर्थ है कि RNA के चार प्रकार के नाइट्रोजनस चारों के तीन समों का अनकुरम पाले वेप्राइस इंखला में एक अमिनोमल के अनकुरम को निधारित करता है तीन नाइट्रोजनस चारों के एक अनकुरम को त्रिक कोडान कहते हैं इस प्रकार आनवांसिक संकेत पद्धत में कुल चार की पावर्तिन इनिए 64 कोडान होते हैं इनि 64 कोडान में 61 कोडान सक्रिय होते हैं तथा 3 कोडान इस्टाप कोडान होते हैं इसमें एक कोडान होता A-U-G, क्या होता A-U-G, यह दो कार करता है, यह अमीनो अमल को भी कोड करता है, अमीनो अलमिधियानिन को कोड करता है, और दूसरा कार करता है, यह यह स्टार्ट कोडान है, यहां से प्रारम्भन सुरू होता है, अगला है जिनेटिक कोडान की विसेस् तरिमांसीक कोड का परतेख कोडान M RNA के तीन नाइटोजन चारकों में एक बिसिष्ट अनुकरम का बना होता है दूसरा दो सनलंग्न कोडान के बीच कामा नहीं लगा होता जैसे U A यह है U A इसे U G यह लिग देंगे तो इसके बीच में कामा नहीं लगता एक विशिस कोडान सद एक ही अमिनो अमल को कोड़ित करता है यह AUG कोडान दो कार करता देखिए आपको बताया कि AUG कोडान दो कार करता यह प्रारम्भन कोडान के अतरिक्त अमिनो अमल मिथ्यानिन के कोडान का भी कार करता है आगे देखेंगे कोडान UAA UAG तथा UGA तीन समापन कोडान हैं ये किसी भी अमिनों को कोड नहीं करता है आप देखेंगे इस ग्राप को बना लीजिएगा और आप लोग बनिया से स्क्रीन साल ले लीजिए इस परकार आप लोगों का इस परकार आप लोगों का ये सेट समाप्त हो रहा है आप आसा करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा और समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और सेर जरूर करिएगा और जब लाइक सेर करेंगे तो हमारी और जब बरकरार रहेगी और नेक्स्ट वीडियो अगला सुलोशन अगला सेट आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा तब तक के लिए धहर बनाये रखें थाइंक्यू सो मच